New Hope TV, your encounter with God.
आज का टाइटल है मुझे तो निश्चय है कि मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। Come on somebody, I am talking to you. मुझे तो निश्चय है कि मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। जी हाँ, मैं आपसे ये वाली बात पूछ रहा हूं, क्या आप इस बात का निश्चय कर सकते हैं? क्या आप इस बात को लेके कह सकते हैं निश्चिंत रूप से कि मैं निश्चय कर चुका हूं, मेरा दिमाग निश्चय कर चुका है, मेरा हृदय निश्चय कर चुका है, और जो मेरा दिमाग और मेरा दिल निश्चय कर चुका है, निश्चिंत रूप से इस निश्चित बात को निश्चय के साथ कह सकता हूं कि मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। जी हां, आज का जो टाइटल है वो ये है, मुझे तो निश्चय है। I know it, I surely know it, I know it with every ounce of my being that my living Savior is gonna save me no matter what. My Redeemer will save me no matter what. मुझे तो निश्चय है। कई बार खुदा के लोगों, हम लोग के पास ये कॉन्फिडेंस नहीं होता है कहने का कि आसमान का खुदा निश्चय मेरे साथ है। हम लोग कहीं ना कहीं सोचते तो हैं, हाँ खुदा मेरे साथ है, थोड़ा यहां पर है, थोड़ा तो है, थोड़ा तो है, इतना तो है, 90% है, 99%, 0.1% गारंटी नहीं है, पॉइंट ना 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 ना। जब खुदा आपके साथ होता है तो वो 0.1% नहीं छोड़ता है, वो 0.111% नहीं छोड़ता है। जब खुदा कह रहा है कि मैं तुम्हारे साथ हूं तो उसका मतलब है वो तुम्हारे साथ है। जब खुदा कह रहा है मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, मैं तुझे नहीं त्यागूंगा, तो उसका मतलब यह है कि वो तुझे नहीं छोड़ेगा, वो तुम्हें नहीं त्यागेगा। अगर आज आपको ऐसा लग रहा है कि आपको किसी ने छोड़ दिया है, आपको ऐसा लग रहा है आप अकेले हैं, आपको ऐसा लग रहा है आप तन्हा हैं, आपको ऐसा लग रहा है कि आप तंगहाली में सिर्फ इस वजह से है क्योंकि आसमान का खुदा आपके साथ नहीं है, I want to tell you the devil is a liar and he is the father of all the lies and he has put it in your ears and he is telling you that God is not with you, but I am here to tell you the good news, and the good news is that God is with you, and right now God is with you. Even when I'm speaking, he is with you. Right now when you're in the trouble, जब आप परेशानी के अंदर, जब आप दिक्कत के अंदर, जब आप बहुत मुसीबतों से घिरे हुए हैं, उस समय में भी आसमान का खुदा आपके साथ है। आपको ये वाली बात निश्चय रूप से मालूम होनी चाहिए, निश्चिंत तरीके से मालूम होनी चाहिए, 100% श्योरिटी के साथ मालूम होनी चाहिए, मेरा खुदा मेरे साथ है। ये बात किसने कही थी? ये कलाम आपको मिलेगा अय्यूब की किताब में उसके 19वें अध्याय में और उसकी 25वीं आयत में। अय्यूब की किताब उसकी 19वें अध्याय उसकी 25वीं आयत में, book of Job chapter 19 और verse 25, it is such a powerful words. The word says, मुझे तो निश्चय है कि मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। This is Job speaking. This is no ordinary man. ये कोई असाधारण सा इंसान नहीं बोल रहा है, ये वो इंसान बोल रहा है जो परेशानियों के बीच में है। ये वो इंसान बोल रहा है जिसने अपने बच्चों को खो दिया है। ये वो इंसान बोल रहा है जिसकी पत्नी ये कह रही है अब तो अपने परमेश्वर का इनकार कर और मरता है तो मर जा। ये वो इंसान बोल रहा है जिसके दोस्त उसके साथ बैठना पसंद नहीं करते हैं। ये वो इंसान बोल रहा है जिसकी सांस की महक से उसकी पत्नी बोलती है कि मुझे इसकी सांस से घृणा आती है। ये वो इंसान बोल रहा है जो जिसके ऊपर लोग तोहमत लगा रहे हैं और कह रहे हैं वाकई में कोई गुनाह किया होगा इसीलिए परमेश्वर ने इसे मारा है। ये वो इंसान बोल रहा है, लोग इसके खिलाफ हैं, पत्नी इसके खिलाफ है, बच्चे इसके मर गए हैं, प्रॉपर्टी इसकी चली गई है, इसके दोस्त इसके साथ बैठना पसंद नहीं करते, खाना पसंद नहीं करते, इसकी सांस से इसकी पत्नी को दुर्गंध आती है, इसको खुद अपनी शरीर को देख के घृणा आती है। ये यहां तक कि बोलने लगा वो दिन क्यों नहीं मिट गया जिस दिन मैं पैदा हुआ था। ये यहां तक कि बोलने लगा वो दिन आया ही क्यों जिस दिन मैं पैदा होने लगा, मैं क्यों अपनी मां के कोख से जन्मा, उस जन्म को तक, उस जन्म के दिन को जो इंसान कोस रहा है, ये वो इंसान बोल रहा है मुझे निश्चय है जो बहुत मुश्किलों से गया है, वो इंसान बोल रहा है मुझे निश्चित है कि मेरा परमेश्वर मुझे छुड़ाने के की ताकत रखता है, मुझे निश्चय है मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। वो जिसका शरीर बर्बाद हो गया कह रहा है मुझे निश्चय है कि मेरा परमेश्वर छुड़ा लेगा। वो निश्चय के साथ इस बात को कह रहा है जिसने अपनी औलादों को खो दिया है, जिसकी पत्नी अगेंस्ट में है, जिसके, जिसके बच्चे नहीं रहे हैं, जिसकी प्रॉपर्टी चली गई है, ये वो इंसान कह रहा है मुझे निश्चय है कि मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। आपको मालूम है हम और आप अय्यूब की तरह परेशानी के अंदर में परेशानी के अंदर नहीं पड़े हैं। हमारे और आपके बच्चे इस कदर नहीं मरे जैसे अय्यूब के बच्चे मरे हैं। हमारे और आपके ऊपर ऐसी बीमारी नहीं पड़ी जैसे अय्यूब के ऊपर पड़ी है। पर मैं आपको बताना मांग रहा हूं, बीमारी झेलने के बाद, बच्चों के लॉसेस के बाद, पत्नी की खराब होने के बाद, पत्नी का परमेश्वर से विश्वास उठने के बाद, दोस्तों के तोहमत लगाने के बाद, पत्नी की जब, जब पत्नी उसके बगल में बैठती है उसकी सांस से, अय्यूब की सांस से जिस पत्नी को बदबू आ रही है, और अय्यूब देख रहा है कि ये पत्नी जो मुझसे इतना प्यार करती थी आज ये मेरे सामने बैठ नहीं पा रही, मेरी सांस से तक इसे घृणा आ रही है। ये वो अय्यूब है जो कह रहा है मुझे इन सब बातों के बाद, इन सब लॉसेस के बाद, इन सब घटनाओं के बाद, इन सब परेशानियों के बाद भी निश्चय है मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। I am talking to you. क्या आप इस बात का निश्चय कर सकते हैं? क्या आप ये वाली बात इस कॉन्फिडेंस के साथ बोल सकते हैं जिसने कॉन्फिडेंस के साथ अय्यूब ये वाली बात बोल रहा है? अय्यूब कह रहा है मुझे मालूम है मेरा खुदा मुझे बचा लेगा, अंत में मेरी आशा पूरी होगी, अंत में परमेश्वर की बात पूरी होगी। When you read this whole verse लिखा है मुझे तो निश्चय है कि मेरा छुड़ाने वाला जीवित है और वह अंत में पृथ्वी पर खड़ा होगा। कहने का मतलब है वो मेरा न्याय चुकाएगा। In front of everybody he is going to elevate me, in front of anyone, everyone he is going to elevate me, in front of everyone he is going to lift me. किसी मुझे सब लोगों के सामने वो उठाएगा, वो मेरा सामने खड़ा होगा। कहने का मतलब है वो मेरा न्याय चुकाएगा, या तो यहां पर चुकाएगा या तो वहां पर चुकाएगा, पर मेरा न्याय चुकाएगा। What a confidence this man is having कि मुझे तो निश्चय है कि मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। खुदा के लोगों, आपको मैं बताना मांगता हूं, खुदा आपके साथ है। खुदा आपको छोड़ना नहीं मांगता है, खुदा आपसे अलग नहीं होना मांगता है, खुदा आपसे दस्तबरदार नहीं होना मांगता है। पर आपको मालूम है इस राह में जिसमें हम चल रहे हैं, इस रास्ते में जिसमें हम चल रहे हैं, कई बार हम खुदा से दूर हो जाते हैं। खुदा हमसे दूर नहीं हुआ है, हम खुदा से दूर हो जाते हैं। I am telling that again, खुदा हमसे दूर नहीं हुआ, हम खुदा से दूर हो जाते हैं। मुश्किलों को जब हम देखते हैं तो हमें ऐसा लगता है खुदा ने हमें मुश्किलों में छोड़ दिया। ना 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 ना, ये आपसे किसने कहा कि खुदा आपको मुश्किल में छोड़ देगा? खुदा आपकी मुश्किल में भी आपका खुदा है, खुदा आपकी दिक्कत में भी आपका खुदा है। आज मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से कई बार खुदा के खादिम और खादिमा मुश्किलों में पड़े, खुदा की पूरी पूरी कौम मुश्किलों में पड़ी, पर जो खुदा के बंदे होते हैं, जो खुदा के लोग होते हैं, उनका जो बात करने का तरीका होता है वो बिल्कुल अलग होता है। Do you know how they talk? They talk God is with me. They don't say God is not there with me. They say God is with me. Are there some people who will say God is with me? क्या कोई यहाँ पर है जो कहेगा हाँ खुदा मेरे साथ है? I am talking to the people of God. I am talking to the men of God. I am talking to the women of God. I don't know in which part of the country you are watching me. I don't know in which part of the world you are watching me, but I want you to speak wherever you are sitting. Come on, say that with me. God is with me. God is with me. God is with me. I have confidence in my God. Come on, say that. I have confidence in my God. बोलिए, मुझे अपने खुदा के ऊपर निश्चय है, मुझे अपने खुदा के ऊपर भरोसा है, मुझे अपने खुदा के ऊपर ईमान है। Come on, I want to talk to some people जो अपनी मुसीबत के बीच में अपने हाथ को उठा के कहेंगे मुझे तो यकीन है मेरा खुदा मेरे साथ है, मुझे तो यकीन है इस एक्सीडेंट के बाद मेरा खुदा मेरे साथ है, हाँ मेरे घर के अंदर इस मौत के बाद मेरा खुदा मेरे साथ है, हाँ मेरी माँ के खो जाने के बाद, हाँ मेरे बाप के खो जाने के बाद, हाँ मेरे बच्चे के खो जाने के बाद, हाँ बीमारी में पड़ने के बाद, हाँ दिक्कत में पड़ने के बाद, हाँ पैसे की कमी के बाद भी मेरा खुदा मेरे साथ है। Because शैतान सिर्फ इतनी सी बात चाह रहा है कि किसी तरीके से आज आपके ईमान को हिला दे, किसी तरीके से आपको खुदा से दूर कर दे, किसी तरीके से आपको ये वाली बात बोल दे खुदा नहीं है, किसी तरीके से तुम्हें ये बोलवा दे कि खुदा का तिरस्कार करो। But I want to tell you, I am talking to some people who are in real problem, जो कोरोना वायरस के शिकार हो चुके हैं, जो ऑक्सीजन की कमी का शिकार हो चुके हैं, जो पैसे की कमी का शिकार हो चुके हैं, जिनके साथ कोई नहीं खड़ा है, जो अस्पताल में अकेले बैठे हैं। शायद आप अस्पताल में मुझे देख रहे हो, शायद अपने घर में अकेले बैठे हो, शायद आप क्वारंटीन में अकेले बैठे हो और आपको अकेलापन महसूस हो रहा हो, आपके घर वाले हो सकता है आपके साथ ना हो, आपके अपने आप के साथ ना हो। इन सब बातों के बीच में भी I want to ask you one question, can you say that God is with me? Because I am going to share in the word कि बहुत से ऐसे लोग जब उनको अकेलापन महसूस हो रहा था, जब वो परेशानी के बीच में थे, जब वो तकलीफ के बीच में थे, वो एक बात कंटिन्यूसली कह रहे थे। वो पता क्या कह रहे थे? हमें निश्चय है हमारा छुड़ाने वाला जीवित है, हमें निश्चय है हमारा छुड़ाने वाला जीवित है। खुदा के लोगों, हमें कमजोर क्रिश्चियन नहीं बनना है, हमें फुसफुसा का किस्म का क्रिश्चियन नहीं बनना है, हमें ऐसा वाला क्रिश्चियन नहीं बनना है जो मोमबत्ती की तरह हो, हल्की सी आग लगे और गल के खत्म हो जाए। We have to be a rock solid people, we have to be a person on whom God can build his church. याद है पतरस से क्या बात कर रहा था? तू वो चट्टान है जिसके ऊपर मैं अपनी कलीसिया को बनाऊँगा। उसके पास इस बात का रेवलेशन था, पतरस के पास इस बात का रेवलेशन था कि यीशु मसीह मेरी चट्टान है और अगर मैं यीशु के ऊपर खड़ा हुआ हूँ तो अधोलोक के फाटक मेरे ऊपर प्रबल नहीं कर पाएँगे। क्या आज आपके पास वो रेवलेशन है जो पतरस के पास था? क्या आप पतरस की तरह हो सकते हैं? क्या आप पतरस की तरह अपने आप को बना सकते हैं? मुझे मालूम है जिस तरीके से अय्यूब कह रहा है, जिस तरीके से पतरस कह रहा है, can you be as strong as Peter, जो मार खाने के बाद भी कह रहा था अच्छा हुआ कि पीटे गए। पिटाई हुई थी पतरस की, मार खाया था प्रचार करने के बाद भी, उसके बाद भी उसका, उसका, उसका ईमान खुदा से नहीं हटा था। Today I want to talk to you about the people who had gone through lot of trouble, but they were still having confidence in the Lord. They still had confidence in the Lord. Come on, I'm talking to some people who are watching me right now. Can you keep your confidence up? जब आप कोरोना वायरस के शिकार हैं, जब आप पैसे की पर-, परेशानी का शिकार हैं, जब आप महामारी का शिकार हैं, can you still say in the midst of everything that God is still on the throne? God is still a living God. God loves me. क्या आप ये वाली बात कह सकते हैं? हाँ, मुझे निश्चय है कि मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। अगर आपने इस बात को बोला नहीं है, आज मैं आपको बोलना माँगता हूँ, इस बात को बोलिए, हाँ, शायद आपका मन नहीं कर रहा हो पर आप इस बात को बोलिए। शायद आपका दिल ना कर रहा हो, इस बात को बोलिए। Surpass your feelings my brother, surpass your feeling my sister, surpass your feeling my brother, surpass it, surpass it. आपको अपनी विचारों की, अपने आप, आपको अपने विचारों की कैद के अंदर बंद होके अपने आप को मायूसी की हालत में छोड़ के रोने से ज्यादा बेहतर यह होएगा कि आप परमेश्वर के इन कलाम की बातों को बोलें जो इन तालों को, जो इन तालों को जिनके अंदर आप बंद हैं तोड़ देगा। If you will start claiming, if you would start saying that Lord, I believe you are alive, I believe you are here. अगर आप इन बातों को कहेंगे हाँ मुझे निश्चय है कि तू जीवित है, हाँ मुझे निश्चय है मेरे एक्सीडेंट में मुझे निश्चय है तू जीवित है, मेरी परेशानी में मुझे निश्चय है कि तू जीवित है। If you will start speaking right now, I believe the anointing of the Lord is going to flow out of this program right now and touch you wherever you are in the name of Jesus. Come on, start claiming it. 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 Say it, say it in the name of Jesus. In the name of Jesus. Come on. COVID की परेशानी के बीच में ये वाली बात बोलिए. Yes, my Lord is alive. Come on, I'm talking to you. I am talking to you right now. I want you to open your mouth. शैतान को मालूम क्या है? शैतान को सबसे ज्यादा घबराहट आपकी गवाही से होती है। आपको मालूम है रेवलेशन में क्या लिखा है? रेवलेशन में लिखा है और बर्रे के लहू के द्वारा और अपनी गवाही के द्वारा उन्होंने जय प्राप्त करी है। आप जय प्राप्त करना चाहते हैं? Do you want to be more than conqueror? Do you want to be strong? क्या आप चाहते हैं कि आप परमेश्वर के बेटे कहलाएं, आप शैतान के ऊपर जयवंत हो जाएं? आज शैतान को आप अपने पैरों के नीचे कुचल दें। आज शैतान को बता दें तेरी जगह क्या है, तू हारा हुआ है, तुझे हरा दिया गया है और तू हारा हुआ बना रहेगा। यीशु जीवित है, यीशु जिंदा है और यीशु जयवंत है और जयवंत रहेगा और हम उसकी संतानें हैं, इसलिए हम भी जयवंत रहेंगे। I am talking to you, would you claim this word with me? मुझे तो निश्चय है मेरा छुड़ाने वाला जीवित। हाँ, इस समय प्रॉब्लम है पर मुझे निश्चय है मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। यस, मेरे पास परेशानी है फाइनेंसेस की, बट यीशु मेरे साथ है, मेरा छुड़ाने वाला जीवित है, मुझे निश्चित है, मुझे निश्चय है। कम ऑन मेरे भाई, हो सकता है तुम्हारी सैलरी काफी दिनों से नहीं आई है। I want you to speak. There is power in speaking, there is power in speaking, there is power in speaking. Power होती है, सामर्थ्य है बोलने में। बोलो इस बात को, मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। I don't know what you are going through, but speak it. मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। Come on, if you want to be crazy, if you want to be crazy, if you want to be crazy. अगर आप पागलों की तरह अपने घर के अंदर चिल्ला रहे हैं, मुझे इससे कोई, मुझे इससे कोई आपत्ति नहीं है। In fact I will be very happy, क्योंकि जब आपके पास कुछ नहीं होता है उसके बाद भी आप चिल्ला चिल्ला के कहते हैं मेरा छुड़ाने वाला जीवित है, मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। आप आसमान को जमीन पर उतार लेते हैं, आप आसमान के खुदा को जमीन पर उतार लेते हैं। आपको याद है वो इंसान दूर से चिल्ला चिल्ला के क्या कह रहा था? हे दाऊद की संतान हम पर दया कर, हे दाऊद की संतान हम पर दया कर, हे दाऊद की संतान हम पर दया कर। एक एक व्यक्ति जो वहां पर खड़ा हुआ था वो यीशु की तरफ देख के बोला था इनको चुप करा दो, पर यीशु को मालूम था ये चुप कराने के लिए नहीं है, ये तो इसलिए है क्योंकि आज इनके लिए वो काम होना जरूरी है और ये काम उनके लिए इसलिए होएगा क्योंकि ये चिल्ला रहे हैं, क्योंकि ये कह रहे हैं हे दाऊद की संतान हम पर दया कर। मैं आपसे बात कर रहा हूं, मैं आपसे बात कर रहा हूं। क्या आज अपने हाथों को उठा के आप कह सकते हैं हे दाऊद की संतान हमारे ऊपर दया कर? क्या आज अपने हाथों को उठा के कह सकते हैं हाँ मुझे निश्चय है मेरा छुड़ाने वाला जीवित है?
सुनिएगा, अय्यूब का सब कुछ बर्बाद हो गया, सब कुछ चला गया, उसके बाद भी वो कह रहा है मुझे निश्चय है मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। शैतान के मुंह पे जो तमाचा अय्यूब ने दिया है ना, इतना गजब था, इतना ताकतवर था कि शैतान अपना गाल चलाता रह गया होगा और आसमान में खुदा हंस रहा होगा, जिब्राइल बगल में बैठ के हंस रहा होगा। आज अय्यूब ने इसे तमाचा दिया, इसका सब बर्बाद हो गया है। उसके बाद भी अय्यूब पता क्या कह रहा है, मुझे निश्चय है मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। The real men and women of God, they know it and they know it and they know it in the midst of all the trouble that the Redeemer lives. They know it. उनको मालूम होता है उनका छुड़ाने वाला जीवित है। Can I get a testimony? अगर आप वो व्यक्ति हैं जो ये बात कह सकते हैं, हाँ मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। हार्ट अटैक हुआ था, मर जाना चाहिए था, मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। कोविड हुआ था, मर जाना चाहिए था, मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। पैसे की कमी थी, खत्म हो जाना चाहिए था घर को, मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। इतने टाइम कोविड के बीच में लॉकडाउन रहा, पैसा नहीं रहा, पैसा नहीं होने के बाद भी हमने रोज खाना खाया, मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। बच्चे की फीस भरने का पैसा नहीं था, तब भी स्कूल से नहीं निकाला गया, मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। मेरे अपने भाई बहन मुझे विजिट करने के लिए नहीं आए, मैं अकेला रहा हूं, मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। माँ बाप ने तक मुझे त्याग दिया, पर मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। If can I have a testimony right now, if you are that person, हाँ मेरा छुड़ाने वाला जीवित है, then this message is for you, because tonight God is talking to you something very very powerful. I want to show you men and women of God who always said that मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। कलाम में कई बार, एक बार नहीं, मैं आपको दो तीन एग्जाम्पल दूंगा और खटाखटी वाले एग्जाम्पल्स दूंगा। मैं आपको लेके जाना मांगता हूं एस्तर की किताब में, और मैं आपको मुलाकात कराना चाहता हूं मोर्दकै से। और मोर्दकै बात कर रहा है अपनी, अपनी मोर्दकै बात कर रहा है एस्तर रानी से। है तो रानी, पर आप मैं चाहता हूं मोर्दकै की आवाज को सुनिए, मोर्दकै के डायलॉग को सुनिए, मोर्दकै के बात करने के अंदाज को सुनिए। मोर्दकै और पूरा यहूदी समाज इस समय समझ लीजिए हमान के चक्कर में फंस चुका है। हमान जो एक बहुत क्रूर आदमी है, हमान जो बहुत एक खराब आदमी है, हमान जिसने प्लान कर रखा कि पूरे यहूदी समाज को मरवा डालेगा, मोर्दकै को मरवा डालेगा। यहां तक कि वो ये भी सोच रहा होगा कहीं ना कहीं उसे तो शायद मालूम नहीं होगा, एस्तर भी अगर यहूदी होगी उसे भी खत्म करवा देगा। मोर्दकै के दिमाग, मोर्दकै के दि-, मो-, अ, या हमान के दिमाग में चल रहा था मैं मोर्दकै को और इस पूरे यहूदी समाज को खत्म कर दूंगा। But I want you to understand, जब हमान ने लेटर्स ले लिए हैं, जब हमान के पास परमिशन आ गई है कि यहूदियों को गिन गिन के मारे, यहूदियों को पकड़ पकड़ के मारे, यहूदियों की जान निकाल दे, जब उसके पास परमिशन ऑलरेडी आ गई है, जबकि वो ताकत में है, मैं चाहता हूं इन सब नेगेटिव बातों के बाद भी मोर्दकै का आप वर्ड सुनिएगा क्या है, मोर्दकै की बात सुनिएगा क्या है। एस्तर रानी की, अ, एस्तर की किताब उसका चौथवा अध्याय, चौथा अध्याय उसकी तेरहवीं और चौदहवीं, चौदहवीं आयत, book of Esther chapter 4, and I want you to look at verse 13 and 14. It's a very very powerful scripture. If you have not read that scripture, uh, Uh, before, I want you to read this scripture today because this scripture is very very powerful. लिखा हुआ है कुछ इस प्रकार से, सुनिएगा मोर्दकै की भाषा सुनिएगा मेहरबानी। Come on, look at the language, and I am emphasizing to look at the language because I want you to change your language. मैं आज मोर्दकै की भाषा के ऊपर एम्फसाइज इसलिए कर रहा हूं या उस पर जोर इसलिए दे रहा हूं क्योंकि मैं ये चाहता हूं कि आप भी मोर्दकै की तरह जबान बोलें, क्योंकि शैतान चाहता है आप कोई और जबान बोलें, पर आपकी जबान और मेरी जबान बिल्कुल ऐसी जबान होनी चाहिए जैसी अय्यूब की थी, जैसी मोर्दकै की थी और बाकी और लोगों की जो मैं आपको दिखाने वाला हूं। जब परेशानी आए तो ये मत बोलिएगा मर जाएंगे, मिट जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, बेकार हो जाएंगे, क्योंकि शैतान यही चाहता है। शैतान चाहता है कि आप गाना गाएं, मैं मर जाऊंगा, मैं मर जाऊंगा, मैं मिट जाऊंगा, बेकार हो जाऊंगा, बर्बाद हो जाऊंगा, पैसा नहीं है, घर नहीं है, खाना नहीं है, आबादी कम हो रही है, लोग मर रहे हैं। शैतान यही चाहता है। शैतान चाहता है कि आप नेगेटिव नेगेटिव गाने गाएं, but I want you to change your song today. I want you to understand that God is on your side. I want you to understand that God wants you to talk in a different way. सुनिएगा क्या लिखा हुआ है एस्तर की किताब उसका चौथा अध्याय, Book of Esther chapter 4 verse 13 and verse 14 लिखा हुआ है, क्योंकि तू इस समय अगर चुप रही तो किसी ना किसी उपाय से यहूदियों का छुटकारा और उद्धार हो जाएगा। Look at verse 14. ये कौन कह रहा है? मोर्दकै कह रहा है। क्या कह रहा है? एस्तर रानी, तू तो रानी है और तू अधिकारी है, तू अधिकार में है, तू चाहे तो राजा से जाके सिफारिश कर सकती है। पर पता क्या कह रहा है? वो ये नहीं कह रहा तू जाके सिफारिश कर, पता साथ में क्या कह रहा है उसके? वो ये तो कह रहा है हाँ तुझे सिफारिश करनी होगी, पर साथ में पता क्या और कह रहा है? ये कह रहा है अगर तुम नहीं जाओगी तब भी खुदा इंतजाम कर देगा। कितने लोग इस समय मुझे देख रहे हैं अपने रिश्तेदारों की वजह से परेशान हैं। भैया अगर उनने डॉक्टर से बात कर ली होती ना हमारा काम हो जाता। भैया अगर हमारे पापा ने हमारे लिए ये किया होता ना तो हमारे साथ हमारे लिए ये हो जाता। भैया अगर हमारे आंटी और अंकल ने हमारी मदद करी होती तो, तो ये हो जाता। अरे उस पुलिस अफसर ने अगर हमें हमारी, हमारी, हमारी मदद कर दी होती, अगर उन डॉक्टर ने हमारी थोड़ी सी हेल्प कर दी होती तो हमारा काम बन जाता। मैं आपको बताना मांग रहा हूं, पता मोर्दकै क्या कह रहा है? मोर्दकै की भाषा सुनिए। मोर्दकै कह रहा है क्योंकि जो तू इस समय चुप रहे तो किसी ना किसी उपाय से यहूदियों का छुटकारा और उद्धार हो जाएगा। वो ये नहीं कह रहा है कि तुम्हें बोलने की आवश्यकता, अगर तुम नहीं भी बोलोगी एस्तर तब भी खुदा मेरा छुटकारा कर देगा, तब भी खुदा मेरा उद्धार कर देगा। आपकी भाषा में, आपके कॉन्टेक्स्ट में आपको यह बोलना चाहिए, आंटी आप मेरी मदद कर दीजिए, पर अगर आप मेरी मदद नहीं करेंगी तब भी आसमान का खुदा मेरा उद्धार करेगा, तब भी आसमान का खुदा मेरा छुटकारा करेगा। डॉक्टर साहब हमारी मदद कर दीजिए, पर अगर आप नहीं करेंगे तब भी आसमान का खुदा मेरा उद्धार करेगा, खुदा, खुदा मेरा छुटकारा करेगा। कम ऑन, कितने लोग ये वाली बात करेंगे? आसमान का खुदा मेरा उद्धार करेगा, आसमान का खुदा मेरा छुटकारा करेगा। Come on, I am talking to some people. आसमान का खुदा मेरा उद्धार करेगा, आसमान का खुदा मेरा छुटकारा करेगा। Come on, come on, say that. आसमान का खुदा मेरा उद्धार करेगा, आसमान का खुदा मेरा छुटकारा करेगा। खुदा मेरा उद्धार, खुदा मेरा छुटकारा, खुदा मेरा उद्धार, खुदा मेरा छुटकारा। आसमान का खुदा मेरा उद्धार करेगा, आसमान का खुदा मेरा छुटकारा करेगा। मुझे किसी की आवश्यकता नहीं है।
आसमान का खुदा साथ में आपके कई लोगों को खड़ा करता है। पर यह बात याद रखिएगा, जब लोग इनकार कर दें, मोर्दकै की तरह कहिएगा, तुमको खड़ा किया था कि खुदा के लिए, खुदा के लोगों के लिए, खुदा की कौम के लिए तुम कुछ करो। अगर तुम नहीं भी करोगे तब भी आसमान का खुदा कहीं ना कहीं से काम कर लेगा। वी समटाइम्स फॉरगेट कि खुदा लिमिटेड नहीं है, उन लोगों के ऊपर आधारित नहीं है जिनको उसने अथॉरिटी पे बैठाया है। वो जैसे अथॉरिटी पे उनको बैठा सकता है, वैसी अथॉरिटी पे आपको बैठा सकता है। और अगर अथॉरिटी पे आपको ना बैठाए तब भी आपके लिए रास्ता बना सकता है। God is a good God. God is a good God. खुदा अच्छा खुदा है। शैतान को भरमाने मत दीजिएगा, लोगों को भरमाने मत दीजिएगा। हम हैं तभी काम होएगा, हम नहीं होएँगे तो काम नहीं होएँगे। ए, किनारे हटो, तुम नहीं होगे तो काम नहीं होगे। आसमान का खुदा है मेरे साथ। When God is with me, who can be against me? Come on somebody right now, be encouraged. हमारे साथ ये नहीं है, हमारे साथ वो नहीं है। अंकल है मोर्दकै एस्तर के, उसके बाद भी एस्तर के ऊपर भरोसा नहीं है, भरोसा खुदा पे है। और जब एस्तर को बोल रहा है तो ये बोल रहा है इट इज योर टाइम। अच्छी बात है जब तुम अथॉरिटी पे हो एस्तर, अच्छी बात है जब तुम्हारे पास औहदा है, अपने औहदे का इस्तेमाल करो, खुदा के लिए कुछ करो। अगर तुम नहीं करोगे, आसमान का खुदा अपने लिए खुद से कुछ करना जानता है। Stop fearing, stop fearing. God knows to take care of his people. डरना बंद करिए, आसमान के खुदा को मालूम है अपने बच्चों के लिए किस तरीके से रास्ता बनाना। Come on, I am talking to you. कब तक घबरा के बैठे रहोगे, कब तक डरे रहोगे, कब तक अपने आप से बोलते रहोगे मैं किसी काम का नहीं हूं, कब तक बोलते रहोगे मेरे लिए इसने कुछ नहीं किया, उसने कुछ नहीं किया। Come on, rise up and stand up on your feet, because God wants to talk to you and he wants to tell you I am with you. आसमान का खुदा आज आपसे बात कर रहा है और आपको ये बताना माँगता है मैं तुम्हारे साथ हूं। मोर्दकै के चारों तरफ दुश्मन ने ऐसा जाल बिछा रखा कि ये मर जाएगा, खत्म हो जाएगा, इसकी कौम तबाह हो जाएगी। इतनी ज्यादा डिस्ट्रेसफुल सिचुएशन होने के बाद भी मालूम इसका डायलॉग क्या है? मुझे निश्चय है मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। I know my God, he is my redeemer. Daniel तीसरा अध्याय सत्रहवां पद। This is my, this is my, this, this verse is close to my heart. ये आयत मुझे बहुत अच्छी लगती है, पढ़िए जरा। डैनियल का तीसरा अध्याय उसका सत्रहवां पद, book of Daniel chapter 3 verse 17, very powerful. हमारा परमेश्वर जिसकी हम उपासना करते हैं वो हमको उस धधकते हुए भट्टे की आग से बचाने की ताकत, शक्ति, सामर्थ रखता है। वरन हे राजा, वो हमें तेरे हाथ से भी छुड़ा सकता है। हमारा परमेश्वर जिसकी हम उपासना करते हैं वो हमको इस धधकते हुए भट्टे की आग से बचाने की ताकत रखता है। This is their language. सामने आग जल रही है, सामने आग जल रही है और राजा बोल रहा है डाल दूँगा उसमें, और ये पलट के जवाब दे रहा है ना हमें आग से डर है ना तुमसे डर है। क्यों? हमें निश्चय है हमारा छुड़ाने वाला जीवित है।
That's the kind of a language I want you to get today. That's the kind of a language I want you to get today. शैतान पता क्या आपको, आपको क्या, आपको क्या बताना मांग रहा है? शैतान आपको बताना मांग रहा है निश्चय मरोगे, आग नहीं मारेगी तो राजा मार डालेगा। पर शद्रक मेशक अबेदनगो को सल्यूट, शद्रक मेशक अबेदनगो को सल्यूट, सल्यूट। देख रहे होंगे वहां से, बात कर रहा हूं उनके बारे में, हीरो हैं बाइबल के, और आज के हीरो आप होंगे, आज के हीरो आप होंगे। अगर आग को देख के बोल पाए, आग हमें मालूम है हमारा छुड़ाने वाला जीवित है। अगर राजा को देख के बोल पाएंगे जो आग में फेंकने के लिए आपको कह रहा है, हमारा छुड़ाने वाला जीवित है। कम ऑन, कौन सी आग है जो आपके सामने है? जरा आग को, जरा आग को अपनी आंखों में बसाइए और उस आग से कहिए मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। बोल दीजिए उस बीमारी को, मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। बोल दो कैंसर को, मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। बोल दो महामारी को, मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। बोल दो कोरोना को, मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। बोल दो डॉक्टर को जो बोल रहा है अब ऑक्सीजन नहीं है, कुछ नहीं हो सकता, प्लीज ले जाइए, हम कुछ नहीं कर सकते। वो कुछ ना कर सके, जहां डॉक्टर एंड होएगा वहां से मेरा खुदा चालू होएगा। बोलिए मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। I want you to speak that. बोलो अपने बैंक बैलेंस को जो खाली दिखा रहा है, मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। बैठा हूं यहां पर, आज आपसे बात कर रहा हूं, ढेरों लोग मुझे देख रहे हैं, पर मैं आपको बताना मांग रहा हूं, खुदा ने यहां तक ऐसे नहीं पहुंचाया है। कितनी बार ऐसा रहा है जब सुबह सुबेरे मैं अपने घर से निकला करता था, मेरी पत्नी अक्सर आके मुझसे बोली थी, जा रहे हो इतनी दूर दूर जाते हो, सुबह जाते हो और शाम को आओगे, कम से कम पर्स में कुछ पैसा तो लेके चले जाओ, सौ रुपए तो लेके चले जाओ, अगर गाड़ी पंचर हो गई तो क्या करोगे? क्योंकि सौ ही रुपए हुआ करता था, सौ रुपए मैं लेके जाऊं या अपनी पत्नी को देके जाऊं और अपने बच्चे के लिए जो दूध पी रहा है उसके लिए छोड़ के जाऊं। खाली सौ रुपए घर के अंदर, और घर से बाहर निकल रहा हूं तो मेरी पत्नी कह रही है पैसा लेके चले जाओ, सौ रुपए तो तुम्हारे पास होने चाहिए। और मैं उसकी तरफ देख के बोला था, सौ रुपए तो तुम्हारे पास भी होने चाहिए, सौ रुपए तुम रखो, मैं ईमान के साथ घर के बाहर निकल रहा हूं, खाली हाथ जा रहा हूं, खाली हाथ आऊंगा नहीं। I had faith. एक कौवा भी अपने बच्चों को घर पे छोड़ के, एक कबूतर भी अपने बच्चों को घर पे छोड़ के, चिड़िया भी अपने बच्चों को घर पे छोड़ के, अपने घोंसले को छोड़ के जब उड़ती है ना, तो इसे इस बात का ईमान रहता है कि खाना लेके आऊंगी और बच्चों के खिलाऊंगी। मुझे तो आसमान के खुदा ने अपनी शक्ल और सूरत में रचा है। जब मैं अपने घर के बाहर निकल रहा हूं, घर में पैसा नहीं, तो उसे नहीं मालूम है क्या कि मुझे जरूरत पड़ेगी। मुझे इस बात का तहिया था, मुझे इस बात का ईमान था कि जितने बार घर के बाहर मैं पैर रखूंगा और मेरे पास पैसा नहीं होगा, जब घर पे आऊंगा तो मेरे पास अपनी पत्नी को खिलाने के लिए और बच्चे को खाना खिलाने के लिए पैसा होगा। You know why? मुझे निश्चय था, मुझे निश्चय था मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। खिदमत के लिए बाहर निकला तो कई पास्टर्स ने आके बोला, क्या खाओगे, कहां रहोगे?
मुझे अपने जबान खोल के उनको बोलना पड़ा, पत्ते खा लूंगा, पेड़ के नीचे रह लूंगा, आसमान के खुदा की सेवा करूंगा। पर मैं आपको बताना मांग रहा हूं, ना खुदा ने मुझे पेड़ के नीचे रहने दिया, ना मुझे, मुझे पत्ते खाने की जरूरत पड़ी, क्योंकि आसमान का खुदा मेरे साथ है और वही आसमान का खुदा आज आपके साथ है। Do you have the confidence to say my God is with me?